हेलो दोस्तों, welcome back to my channel. तो दोस्तों आज की वीडियो में आपको मैं दिखाने वाला यहाँ पे जो नेक्स्ट मिथिक फौज होगा वो कौन सा होने वाला है, यहाँ पे फाइनली कंफर्म हो चुका है। और इसके अलावा यहाँ पे अपनी जो प्रीमियम की अपग्रेड स्किन है वो भी यहाँ पे आ चुकी है। दोनों की दोनों चीजें यहाँ पे 100% कंफर्म हो चुकी हैं। और साथ में यहाँ पे जो 2.9 के पैच नोट्स हैं वो आ चुके हैं, तो उसके बारे में बात करेंगे। कंफर्म हो चुका है कि क्या क्या आ रहा है नेक्स्ट अपडेट में। साथ में यहाँ पे कुछ और अपडेट्स की बात भी करेंगे हम 2.9 के। तो दोस्तों यहाँ पे ग्लोबल में तो एग्जैक्ट सेम यही मिथिक फौज आएगा, इसकी यही आइटम्स यहाँ पे अपडेट होंगी, लेकिन bgmi में यहाँ पे 50-50% चांस है कि यहाँ पे आइटम्स आ सकती है, क्योंकि यहाँ पे जो आइटम्स आ रही है उनको देखने से लग रहा है कि यहाँ पे जो ग्लोबल का रॉयल पास है और अपना bgmi का रॉयल पास है उसको बैलेंस करके यहाँ पे कुछ मिला के इन्होंने दिया है मिथिक फौज में। तो 50% चांस है कि बीच में भी यहाँ पे सेम आ जाए मिथिक फौज नेक्स्ट जो होगा। तो अब यहाँ पे आइटम्स आप देख सकते हो। सबसे पहले यहाँ पे आता है अपना 2020 का यहाँ पे एक जो सेट आया था क्रिसमस के टाइम, फर्नेस मैन सेट। तो देख सकते हैं यहाँ पे इस सेट को, इसका जो इमोट है वो भी आपको मिलता है। इमोट मेरे ख्याल से काफी अच्छा है, कुछ स्टार्ट करने की ट्राई करता है ये, और अच्छा अपने आप को ही कर रहा है, साथ में स्मोक निकलता है। तो ये एक फर्नेस मैन सेट है, इसका कवर और आपको सेट पूरा मिलेगा मिथिक फौज में। उसके बाद यहाँ पे जो सेकंड सेट है देख सकते हो, अब यहाँ पे कोई मतलब बनता नहीं यहाँ पे गोस्ट का विंटर में, लेकिन फिर भी यहाँ पे इन्होंने गोस्ट टाइप का जो सेट है, फ्राइट नाइट सेट है, वो यहाँ पे दे दिया है। तो इसका भी जो इमोट है वो आपको मिलता है। काफी बार यहाँ पे कस्टम में आ चुका है ये सेट, लेकिन अब मिथिक फौज में है तो अब कस्टम में कभी नहीं आएगा ये। तो इसको भी आप चाहो तो यहाँ पे मिथिक फौज से निकाल सकते हो। फिर हमारे पास यहाँ पे लास्ट आता है जेस्टर सेट। ये भी एक काफी पुराना और काफी रेयर सा सेट है, इसके साथ हालांकि कोई इमोट नहीं है, लेकिन सेट काफी सही है ये वाला। तो टोटल यहाँ पे सिर्फ ये तीन सेट्स हैं, छह मिथिक आइटम्स हैं जो कि यहाँ पे नेक्स्ट मिथिक फौज में आ रही हैं। बाकी यहाँ पे हर बार की तरह यहाँ पे इस बार भी कुछ अपग्रेड स्किन्स होंगी, जिसमें से पहली यहाँ पे है बाइजन। ये भी यहाँ पे काफी पहले आई थी। ये वाली स्किन मेरे ख्याल से बाइजन की पहली जो अपग्रेडेबल स्किन है वो थी, तो ये इस बार आ रही है अपना ब्लेजिंग चमेली। तो देख सकते हो इसको लेवल फाइव तक यहाँ पे इसका जाता है। फिर जो मेरे को सबसे अच्छी लगी यहाँ पे अपना थॉमसन की स्किन। अगर आपके पास थॉमसन की ये वाली अपग्रेडेबल स्किन है तो बाकी कोई स्किन से मतलब नहीं होता। ये पूरी यहाँ पे क्रिसमस थीम्ड है और इसका लेवल फाइव काफी सही है। और फिर लास्ट में यहाँ पे क्यूबी सेट की एक बकवास स्किन है यहाँ पे, ये भी एपिक एटिक स्किन है, कई बार ये मेरे ख्याल से लकी क्रेट में आ चुकी है। तो अब ये परमानेंट यहाँ पे मिथिक फौज में आएगी, तो इसको भी आप चाहो तो निकाल सकते हो। यही कुछ आइटम्स हैं जो कि यहाँ पे नेक्स्ट मिथिक फौज के अंदर आने वाली हैं। तो कैसा लगा आपको ये मिथिक फौज कमेंट्स में जरूर बताना, और अगर आपने वीडियो को अब तक यहाँ पे लाइक नहीं किया तो लाइक जरूर कर देना। बाकी चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब भी कर देना। इसके बाद दोस्तों अपने यहाँ पे जो नेक्स्ट एक्सूट है फ्योरे, तो उसकी यहाँ पे एक और इमेज आ चुकी है। इसमें आप देख सकते हो आपको जो एक्सूट है वो दिख रहा है, साथ में गन के कुछ स्पेशल इफेक्ट्स हैं वो यहाँ पे क्लियरली देखने को मिल जाते हैं। तो एस थर्टी की यहाँ पे गन होगी और आइसिकल स्पाइक यहाँ पे इसका नेम होगा। इसकी जो लूट किट है वो भी देख सकते हो, आपको यहाँ पे दिख रही होगी, काफी मस्त लग रही है, पूरा एक जंगल थीम यहाँ पे लग रहा है और सेंटर में I think कुछ स्वॉर्ड्स यहाँ पे रखी हुई है। तो कैसी लगी आपकी लूट किट कमेंट्स में जरूर बताना। फिर अब दोस्तों यहाँ पे फाइनली हम बात करें अपना यहाँ पे अपग्रेड स्किन की, जो कि नेक्स्ट प्रीमियम के अंदर होगी। इसका भी सिर्फ फिफ्टी परसेंट चांस है कि bgmi में भी यहाँ पे एग्जैक्ट सेम आ सकती है। रिसेंटली क्लासिक से यहाँ पे अपग्रेड जा चुकी है, तो प्रीमियम में यहाँ पे कोई ना कोई अपग्रेड स्किन आएगी और अब वो कहीं ना कहीं यहाँ पे ग्लोबल जैसे ही कंसेप्ट होगा। तो कुछ वीक पहले हमने जो यहाँ पे एक्सपेक्टेड गन की बात की थी और उसमें जो मिनी 14 की स्किन थी वो यहाँ पे आ रही थी। फाइनली दोस्तों अब यहाँ पे वो कंफर्म है, वही यहाँ पे जो मिनी 14 आइसिकल वाली यहाँ पे जो स्किन है वो आ रही है पूरी की पूरी यहाँ पे, जो कि विंटर थीम्ड है।
तो वैसे तो यहाँ पे ये स्किन भी काफी अच्छी है आपकी इसकी जो फाइनल फॉर्म है, और लूट क्रेट काफी बढ़िया लगती है इसकी। यहाँ एक पेंगुइन से यहाँ पे फिशिंग कर रहा होता है। तो ये वाली अपग्रेड स्किन यहाँ पे नेक्स्ट प्रीमियम क्रेट के अंदर आपको देखने को मिल जाएगी। Then इसके बाद दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पे जो नेक्स्ट अपना ए फोर रॉयल पास होने वाला है, तो उसके सारे मोड्स के आइकन्स है वो यहाँ पे फाइनली आ चुके हैं, और अपना विक्ट्री डांस है वो भी यहाँ पे रिवील हो चुका है। तो पहले तो यहाँ पे अपने चार पांच अपने जो मिथिक इमोट्स होंगे आपको पता है रॉयल पास में आते हैं, डीबीएस वाला, लेवल फोर्टी वाला और इवन एक रिडीम में आएगा। उसके बाद देख सकते हैं यहाँ पे अपना जो विक्ट्री डांस होगा, तो ये कुछ उसका आइकन होने वाला है। नॉर्मल आपको यहाँ पे लेजेंडरी मिलेगा, और अगर आप इसको अपग्रेड करोगे तो पीछे आप देख सकते हो I think कुछ स्पॉटलाइट्स हैं या फिर I think जो स्नो है वो गिर रही है, कुछ पीछे से यहाँ पे इफेक्ट है वो आ रहा है। हाथ के आसपास भी देख सकते हो, लेग के आसपास भी यहाँ पे कुछ यहाँ पे ब्लू ब्लू टाइप का इफेक्ट है, स्नो टाइप का लग रहा है वो। तो नो आइडिया कौन सा इमोट हो सकता है, अगर आपको पता है तो कमेंट्स में बताना कि कौन सा इमोट हो सकता है। कोई ना कोई होगा तो फिर से कोई फेमस डांस ही, कुछ फेमस ट्रेंड ही होगा, कहीं वही तो नहीं है वो छोटी पैंट वाला, वो दिल विच वाला, वो दिल विच टैम कट के, <laughs> पर वो तो अभी यहाँ ट्रेंड हुआ है तो कुछ और ही होगा ये। तो काफी जल्दी पूरे लीक्स आएंगे, तो नोटिफिकेशन को ऑल पे सेट कर लो, और बाकी अगर नए हो तो सब्सक्राइब जरूर करना। और चाहो तो बता सकते हो कि आप कौन सा लगता है कि आपको डांस से कौन सा हो सकता है। बाकी नीचे आपको फ्री के वाले मोड है वो देखने को मिल जाते हैं। बाकी यहाँ पे आप कुछ लोडिंग स्क्रीन को देख सकते हो। यहाँ पे ये तो वाओ किया, चलो BGMI का तो कोई मतलब ही नहीं है। उसके बाद यहाँ पे आप विंटर थीम मोड की यहाँ पे देख सकते हो जो फ्रोजन किंगडम आ रहा है, तो उसका यहाँ पे जो पीओआई है, फिर यहाँ पे जो रेलिंग्स हैं वो आपको दिख रही हैं। और क्रिसमस के अराउंड यहाँ पे जो लोडिंग स्क्रीन है उसके अंदर आपको जो स्ले वाला फीचर है और अपना जो राइंडीर है वो आपको देखने को मिल जाता है। और इसके अलावा यहाँ पे फिर से स्ले और है। इस मोड की यहाँ पे अचीवमेंट्स भी कंफर्म हो चुके हैं और एक फिर से खतरनाक अचीवमेंट आने वाली है। तो उससे पहले हम यहाँ पे पैच नोट्स को देख लेते हैं। यहाँ पे Official Patch Notes भी आ चुके हैं। तो ये वाला मोड आप देख सकते हो जो स्टालबर में पीओआई है, अब तक वही यहाँ पे रिवील हुआ है, लेकिन विकेंडी और लिविक में भी यहाँ पे जो मोड है वो आएगा। देखते हैं जब विकेंडी में आता है तो उसका जो पीओआई है वो कहाँ बनता है, कैसल में होता है या फिर कहीं और बनाते हैं। देख सकते हैं यहाँ पे अपना जो मैप है वो कुछ इस तरीके से काफी बड़ा सा अपना जो लोकेशन है उन्होंने ऐड किया है स्टालबर में। और ये वाला जो मोड है फाइनली अब यहाँ पे अपना जो स्पॉन आइलैंड है तो वहां पे भी आपको अपना जैसा पीओआई पे बिल्डिंग्स हैं जो विंटर थीम वाली वो आपको देखने को मिल जाती है। स्नोमैन है, कुछ और भी यहाँ पे आइटम्स हैं वो यहाँ पे ऐड किए गए हैं, तो ये वाली भी आपको यहाँ पे इस मोड के अंदर देखने को मिल जाएंगी। उसके अलावा यहाँ पे तीन छोटे छोटे यहाँ पे टाउन्स हैं, वहाँ पे भी आप जा सकते हो, वहाँ पे भी अलग अलग टाइप की जो बिल्डिंग्स हैं वो आपको देखने को मिल जाती हैं। और फिर हमारे पास यहाँ पे जो स्नो ब्लास्टर है उसको आप यूज करके जो एनिमी को यहाँ पे स्नोमैन बना सकते हो। बाकी आपको यहाँ पे जो रेनडीर है वो भी देखने को मिल जाता है। फाइनली इसके अंदर भी साउंड इफेक्ट्स हैं वो यहाँ पे ऐड हो चुके हैं, एक बिल्कुल घोड़े की तरह यहाँ पे लग रहा है तो ये। और जो स्ले है वो प्रोबेबली क्रिसमस के अराउंड यहाँ पे ऐड होगा गेम में। फिर आप यहाँ पे डीर के साथ उसको अटैच करके यहाँ पे उड़ा सकते हो हवा में। उसके अलावा पीओआई पे जो एयर ड्रॉप बनाने के लिए यहाँ पे अपना पूरी एक बेल यहाँ पे लगा दी उन्होंने, तो इसके थ्रू जो एक एयर ड्रॉप है वो आता है। बाकी कुछ छोटी मोटी यहाँ पे इंटरेक्टिव आइटम्स है जो कि इस मोड के अंदर आपको देखने को मिल जाती हैं। काफी सारे घरों में आपको कुछ इस तरीके के सॉक्स यहाँ पे लटकी हुई मिलेंगी, तो इनके पास जाकर आप इंटरेक्ट करके यहाँ पे जो लूट है वो ले सकते हो। आसपास यहाँ पे इन्होंने एक सीडी प्लेयर भी रखा, आसपास इन्होंने यहाँ पे सीडी प्लेयर भी रखा हुआ है, तो उसको भी एक्टिव कर सकते हो आप। और जो विंटर मोड है उसका मजा ले सकते हो। इवन यहाँ पे एक जो स्नोमैन है वो भी यहाँ पे इंटरेक्टिव है, इसको आप अपने इसके जो बेबीज का मिला के इसको बड़ा स्नोमैन बना के फिर से जो लूट है वो यहाँ ले सकते हो।
और इस अपडेट में काफी सारी चीजें बॉम्ब जोन और अपना जो स्नो ब्लास्टर और स्केटबोर्ड है वो आपको देखने को मिल जाता है। और यहाँ पे अपना जो स्नो ब्लास्टर है दोस्तों उसको आप दोस्तों यहाँ पे पानी के ऊपर भी यहाँ पे यूज कर सकते हो। अगर आप उसको यहाँ पे फेंकोगे पानी के ऊपर तो देख सकते हो कुछ इस तरीके से यहाँ पे ग्लेशियर टाइप का इफेक्ट है वो बनता है। और आप इसको यूज करके यहाँ पे इवन यहाँ पे अगर ब्रिज पे कोई कैंप कर रहे हैं तो आप यहाँ पे जो रिवर है वो यहाँ पे क्रॉस कर सकते हो। जो स्नो बॉल्स आपको वो काफी आसानी से मिल जाते हैं वैसे तो। बाकी क्लासिक मोड के अंदर इस अपडेट में जो डीएमआर से अपना एसकेएस मिनी और अपना जितनी भी है तो सब में यहाँ पे जो फुल ऑटो मोड की अटैचमेंट है वो यहाँ पे लगने वाली है। उसके बाद वो ऑटो मोड यहाँ पे सपोर्ट करेंगी। और इसके अलावा यहाँ पे एक जो स्पेशल यहाँ पे जो व्हीकल स्पॉन डिवाइस है वो ऐड होने वाला है, जो कि आपको जगह जगह पे एरांगल पे देखने को मिल जाएगा। इसके थ्रू आप यहाँ पे जो व्हीकल्स है उनको यहाँ पे मंगवा सकते हो अगर आपको आसपास कोई व्हीकल नहीं मिलता है। और बाकी फायर आर्म्स, व्हीकल और अपना जो क्विक वॉइस चैट है उसका भी जो ऑडियो कंट्रोल है वो आपको देखने को मिल जाता है। और जो लास्ट चेंज क्लासिक के अंदर आ रहा है वो अपना जो पैराशूट का बटन्स होते हैं उसको भी आप यहाँ पे कस्टमाइज कर सकते हो। साथ में यहाँ पे कुछ और बटन्स भी हैं, तो ये सबका कस्टमाइजेशन आपको देखने को मिल जाता है नेक्स्ट अपडेट में। बाकी दोस्तों यहाँ पे नेक्स्ट अपडेट में यहाँ पे दो अचीवमेंट्स यहाँ पे इंट्रोड्यूस होंगी। एक तो यहाँ पे नॉर्मल है, सिर्फ आपको यहाँ पे जो अपना फ्रोजन किंगडम मोड है उसको खेलना है, वहाँ पे आपको स्नो रेल को यूज करना है, उसका स्नो ब्लास्टर को ओपोनेंट को मारना है, एक बार हिट करना है। और ऐसे यहाँ पे थर्ड आपको मिशन मिल रहा है कि आपको जो रेनडीयर है स्ले है उसको यहाँ पे ड्राइव करना है एक बार। तो ये वाली अचीवमेंट आपकी काफी आसानी से कंप्लीट हो जाएगी। लेकिन यहाँ पे जो सेकंड अचीवमेंट है जिसके अंदर आपको एक जो एक्सक्लूसिव टाइटल है वो मिलेगा, तो उसके लिए आपको यहाँ पे जो स्नोबॉल ब्लास्टर है उसको यहाँ पे पूरे मैच के लिए यूज करना है। आपको ही नहीं बल्कि आपकी पूरी टीम को यहाँ पे उसको यूज करना है और मैच को यहाँ पे खत्म करना है, विन करना है। और फिर जाके आपको जो एक और काफी मेहनत वाला टाइटल है वो यहाँ पे मिलने वाला है। तो ये भी एक काफी कमाल की यहाँ पे जो अचीवमेंट है वो होने वाली है। तो अब यही था आज की वीडियो आपको जो दिखाना था। बाकी अब ज्यादातर अपने यूट्यूब के रीति रिवाज हैं, लाइक कमेंट शेयर सब्सक्राइब वो करके जाना। मैं मिलूंगा आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।